हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अनुभव और आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारी एक और नई वीडियो में। और इस वीडियो में हम UHV universal human values का यूनिट नंबर वन का Full Explanation देखने वाले हैं और इस यूनिट का नाम है इंट्रोडक्शन। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इस यूनिट के कंटेंट्स पे जंप करने से पहले हम देखेंगे इस यूनिट के सिलेबस को कि क्या-क्या सिलेबस हम पढ़ने वाले हैं इस यूनिट का और क्या-क्या सिलेबस जो है AKTU ने इस यूनिट का रखा है, सो that हम ट्रैक भी कर पाएँ और हम ये देख पाएँ कि क्या-क्या हमने पढ़ लिया और क्या-क्या नहीं पढ़ा है। तो इसी के साथ फटाफट से जंप करते हैं कंटेंट्स के ऊपर कि क्या-क्या कंटेंट्स हैं हमारे इस यूनिट के। तो इसके अंदर हम टोटल थोड़े से टॉपिक्स हैं, ईजी से टॉपिक्स हैं। तो चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला टॉपिक है बेसिक ह्यूमन एस्पिरेशंस, दूसरा है राइट अंडरस्टैंडिंग एंड रिजोल्यूशन, तीसरा टॉपिक है हमारा हैप्पीनेस एंड अनहैप्पीनेस, चौथा टॉपिक है हमारा प्रॉस्पेरिटी एंड वेल्थ, पांचवा टॉपिक है हमारा लेवल्स ऑफ लिविंग और लास्ट टॉपिक जो हमारा होने वाला है वो है ह्यूमन एंड एनिमल कॉन्शियसनेस। तो चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं हमारे पहले टॉपिक से जिसका नाम है human values. अब हमने पहला टॉपिक human values को रखा है भाई, क्योंकि इसलिए रखा है क्योंकि जब हमारे यूनिट का नाम ही, जो हमारे सब्जेक्ट का नाम है human values है, तो हमें human values के बारे में भी पता होना चाहिए। तो human values वो वैल्यूज़ होती हैं जो कि एक ह्यूमन के अंदर होती हैं और वो उसके एक पर्सनैलिटी को एनहेंस करती हैं, ठीक है। अब हम किन किन वैल्यूज़ के ऊपर जो है ह्यूमंस को डिफाइन करते हैं या फिर किन किन वैल्यूज़ को ह्यूमन के अंदर काउंट करते हैं, तो उसमें से कुछ वैल्यूज़ मैंने यहाँ पे लिखी हुई है, जैसे कि ट्रूथ हो गया, ऑनेस्टी हो गया, लॉयल्टी हो गया, लव हो गया, पीस हो गया एंड एक्सेट्रा। अब आप इसे पॉजिटिव वे में भी ले सकते हो, आप इसे नेगेटिव वे में भी ले सकते हो। अगर कोई इंसान है वो झूठ बोलता है, ज़्यादा झूठ बोलता है तो वो भी एक एग्जाम्पल बन जाता है, और ज़्यादा सच बोलता है तो वो भी एक एग्जाम्पल बन जाता है। Same as honesty, same as loyalty, love and peace and etcetera. Okay, these values make up our personality, और ये जो वैल्यूज़ होती हैं हमारी पर्सनैलिटी जो है उनको बिल्डअप करती हैं, बनाती हैं, and define and define how we act in life. और ये डिफाइन करती हैं कि हम अपनी लाइफ के अंदर किस तरीके से एक्ट करते हैं। एक्ट करने का मतलब क्या है कि हम सामने वाले को कोई कोई चीज़ कमिट कर रहे हैं, हम उसको पूरा करेंगे या नहीं करेंगे, अगर करेंगे तो किस लेवल तक करेंगे, किस लेवल तक नहीं करेंगे, है ना। तो इस तरीके की आपकी एक पर्सनैलिटी, एक परसेप्शन बन जाता है आपका दूसरे के दिमाग में कि हाँ यार इस बंदे को मैंने ये वाला टास्क दिया है, ये वाला ये कंप्लीट कर देगा, नहीं ये वाला तो बंदा ही वाला इस चीज़ के ऊपर ना बहाना मारेगा, है ना। तो ये जो वैल्यूज़ होती हैं ये आपके कैरेक्टर को एक तरीके से, आपकी पर्सनैलिटी को एक तरीके से क्या करती हैं, डिफाइन करती हैं। Without these values our lives would become chaotic and there would be no meaning behind anything we do और से। और ये जो वैल्यूज़ होती हैं ये एक तरीके से हमारी जो लाइफ होती है ना उसको कायोटिक बनाती है। कायोटिक का मतलब क्या है कि बहुत ज़्यादा एक तरीके से वैल्यूएबल बनाती हैं, ठीक है। And there would be no meaning behind anything. अगर बाई चांस ये वैल्यूज़ हमारी लाइफ में नहीं होंगी तो हम क्या चीज़ कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, कुछ नहीं होगा। जैसे कि आपने सुना भी होगा कि ज़बान की कीमत होती है, तो ज़बान की कीमत यहाँ पे क्या हुआ, ट्रुथ हो सकता है, है ना, ऑनेस्टी हो सकती है, आप ये कह सकते हो। तो ये जो वैल्यूज़ होती हैं आप एक तरीके से मीनिंग क्रिएट करती हैं, कुछ ना कुछ कारण क्रिएट करती हैं, ठीक है।
Importance of human values, human values की क्या क्या इंपॉर्टेंस होते हैं, तो यहाँ पे हमारे पास दो इंपॉर्टेंस मैंने यहाँ पे स्टेट करे हैं। तो सबसे पहले मैं लिख तो बहुत सारे सकता था, बहुत सारी इंपॉर्टेंसेज हैं, लेकिन आ, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ मैं समझाने के लिए लिख रहा हूँ तो ये है इंपॉर्टेंस। तो सबसे पहला है it provide an understanding of what people find to be important in their lives, कि मतलब कि ये एक अंडरस्टैंडिंग क्रिएट करता है कि ऐसी कौन सी वैल्यूज ह्यूमन के अंदर है कि वो आपकी लाइफ में इंपॉर्टेंट है। अगर बाई चांस वो बंदा कोई, कोई इंसान है वो आपकी लाइफ में ट्रुथ नहीं है, ट्रुथ नहीं बोलता है, लॉयल नहीं है, ऑनेस्टी नहीं है, लव नहीं है, पीस नहीं है, तो फिर वो आपकी लाइफ में क्यों है, है ना। तो ये एक इंपॉर्टेंस क्रिएट उसके अंदर हो सकता है, कोई ऐसी वैल्यू हो जो आपको पसंद हो, इसी वजह से तो वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है आपकी लाइफ में, इसी वजह से तो आप उसको अपनी लाइफ के अंदर रखना चाहते हो, राइट। चाहे वो फ्रेंड हो, फैमिली हो, कज़न हो, कोई भी हो सकता है उसके अंदर। The value system is not static, can change depending on context of situation. अब क्या होता है कि जो वैल्यू है ना, वैल्यू सिस्टम जो है ना, ये स्टैटिक नहीं है। स्टैटिक का मतलब ये है कि आपने एक बार किसी के लिए कोई परसेप्शन बना लिया तो वो ज़िंदगी भर रहेगा, ऐसा ज़रूरी नहीं है। अगर बाई चांस आपका कोई कज़न है, आपसे स्टार्टिंग में सच बोल रहा है, बाद में झूठ बोलने लगे, तो आपका भी तो परसेप्शन ये होगा कि हाँ यार ये सच बोल रहा है, मैं भी अपने कुछ इसको सीक्रेट्स बता देता हूँ। लेकिन अगर बाद में चल के वो झूठ बोलने लगा है तो आप भी अपनी चीज़ों को, इंपॉर्टेंस को कम कर दोगे, राइट। तो वैसे ही यहाँ पे है कि ये स्टैटिक नहीं रहता है, ये context to context, situation to situation जो है वो चेंज हो सकता है। फिर उसके बाद हम अपने मेन टॉपिक के आते ऊपर आते हैं जो कि है basic human aspirations. Basic human aspirations का मतलब क्या है कि ये एक बेसिक, बेसिक कौन-कौन सी ह्यूमन की इच्छाएँ होती हैं जो ह्यूमन चाहता है कि उनकी लाइफ में पूरी हो, उनकी लाइफ में आए, ठीक है। Human aspiration refer to goal. अब हर एक इंसान की लाइफ के अंदर एक टारगेट होता है कि यार मैं सफल हो जाऊँ, मेरा जो गोल है उसको मैं अचीव कर लूँ, जो मेरी डिज़ायर्स हैं, जो मेरे ड्रीम्स हैं, मुझे ये वाली गाड़ी लेनी है, वो वाली गाड़ी लेनी है, इतना बड़ा बंगला बनाना है, ये करना है, वो करना है, है ना, यहाँ यहाँ घूमना है। तो ये सारे जो एस्पिरेशंस हैं ह्यूमन के, ये पूरे हो सके, इसको हम बेसिक ह्यूमन एस्पिरेशंस कहते हैं। हर एक ह्यूमन जो है वो यही चाहता है कि उसकी जो इच्छाएँ हैं, उसके जो गोल्स हैं, उसकी जो डिज़ायर्स हैं वो पूरी हो जाए, right. That individual have for themselves and their lives. और ये जो इच्छाएँ हैं ना, ये किसी के लिए भी हो सकता है, हो सकता है कि खुद के लिए हो, हो सकता है फैमिली मेम्बर्स के लिए हो, हो सकता है कि एक सोसाइटी कॉज के लिए हो, है ना। Aspiration can change from material positions and career success to relationships and personal growth. जो एस्पिरेशन होती है वो रेंज, रेंज क्या क्या होती है, जैसे कि एक मटेरियल पोजीशन होता है कि हाँ यार ये वाली गाड़ी आई है, ये वाली गाड़ी मुझे लेनी है, ये तीन करोड़ की है, चार करोड़ की है, एंड एक्सेट्रा एक्सेट्रा। या फिर करियर सक्सेस की यार मुझे तो एक, एक कंपनी का सीईओ बनना है, टीम लीड बनना है, I want achieve package of one crore, है ना। uh, या फिर रिलेशनशिप्स के अंदर हो सकता है कि यार I want to be her friend, I want to be his friend, ठीक है, कुछ भी हो सकता है। पर्सनल ग्रोथ हो सकती है, राइट, फाइनेंशियली भी हो सकता है, मटेरियल पोजीशन हो सकता है, कुछ भी हो सकता है।
Our basic aspiration are happiness and prosperity and its continuity. हमारी जो बेसिक एस्पिरेशन होती है वो एक तो होती है खुशी। अगर बाई चांस हमारी गोल्स, जो हमारे डिज़ायर्स हैं या जो ड्रीम्स हैं, अगर वो पूरे हो जाएंगे तो हमें उससे क्या मिलेगी? हमें उससे मिलेगी खुशी, है ना, हैप्पीनेस मिलेगी और साथ ही साथ प्रॉस्पेरिटी मिलेगी। And its continuity, and its continuity का मतलब क्या है? अगर मान के चलो कि मैंने आपको, आप, मैंने नहीं, मतलब आपका एक डिज़ायर पूरा हुआ, डिज़ायर पूरा होने के बाद अब आपके मन में नया डिज़ायर आएगा। मान के चलो कि अगर आपको ये चाहिए था कि यार मेरी जॉब लग जाए, आपकी जॉब लग गई, अब आपकी नई डिज़ायर क्या होगी? यार अभी तो मैं तीन लाख रुपए पर पैकेज का पैकेज, तीन लाख रुपए पर ईयर का पैकेज है मेरा, अब मुझे पाँच लाख रुपए पर ईयर का पैकेज चाहिए, है ना। तो आपकी जो डिज़ायर्स हैं वो बढ़ती रहेंगी और जैसे जैसे आपकी डिज़ायर्स पूरी होती जाएंगी वैसे वैसे आपको हैप्पीनेस एंड प्रॉस्पेरिटी मिलती रहेगी और आप यही चाहोगे कि वो कंटिन्यूटी बनी रहे। ये नहीं है कि आज मेरे पास पाँच लाख रुपए की जॉब है और कल मेरे पास कुछ भी ना हो, ये आप चाहोगे? नहीं चाहोगे। आप ये चाहोगे कि मेरे पास जो भी चीज़ है वो तो रही रहे, साथ ही साथ मैं ग्रोथ और अचीव करूं। तो ये होती है its continuity. One of the primary aspiration is the pursuit of happiness and wellbeing. जो प्राइमरी एस्पिरेशन होती है वो हैप्पीनेस का परस्यूट और वेलबींग होती है। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं तो आगे आता है humans strive to find joy, satisfaction and contentment. Contentment का मतलब क्या होता है? पॉजिटिव इमोशंस। जो ह्यूमन होते हैं वो किस चीज़ के लिए स्ट्राइव करते हैं? स्ट्राइव का मतलब होता है किस तरीके, किस चीज़ के लिए तड़पते हैं या फिर को, कौन सी चीज़ के इच्छुक होते हैं। तो वो जॉय के, मतलब कि मौज मस्ती, खुशी, सेटिस्फैक्शन। अगर बाई चांस आप देखोगे अगर किसी इंसान को किसी चीज़ से सेटिस्फैक्शन ही नहीं है तो वो दुख में रहता है। एग्जाम्पल लेते हैं, मान के चलो अपनी आपने एग्जाम दिए और एग्जाम में आपके एक बंदे के, एक बंदा तो जस्ट पास हो रहा है और एक बंदा 99 ला रहा है आउट ऑफ 100, 99 वाला रो रहा है कि यार मेरे एक नंबर का कट गए, और यहाँ पास होने वाला खुशी मना रहा है। क्यों मना रहा है? क्योंकि पास होने वाला बंदा सेटिस्फाइड है कि हाँ यार मेरे, मैं तो इतना करके भी नहीं आया था जितने मुझे नंबर मिल गए। और वहीं जो सेटिस्फाइड नहीं है उसको अपने ही दुख है कि यार मेरे एक नंबर कहाँ कट गए, ये भी नहीं कटने चाहिए थे, मैं तो हज़ार रुपये की रीचेकिंग डालूंगा, ये ये करूँगा, वो करूँगा, केस करूँगा, फलाना ढिमकाना, है ना। तो आपको सेटिस्फाई होना ज़रूरी है। ह्यूमन की स्ट्राइविंग जब ही खत्म होगी जब वो सेटिस्फाई हो जाएगा। कंटेंटमेंट की बात हो गई कि positive emotions, positive emotions, being happy, ये सारी चीज़ें होती हैं। The basic aspiration of human beings revolve around happiness and wellbeing, knowledge, understanding, connection and belonging. जो बेसिक ह्यूमन एस्पिरेशन होती है ना वो कुछ चीज़ों के अराउंड ही घूमती रहती है, कुछ चीज़ों के अराउंड ही घूमती रहती है। अगर बाई चांस ये बेसिक एस्पिरेशंस आपकी पूरी नहीं होंगी तो फिर वही जो आजकल की बीमारियां बहुत ज़्यादा नाम में सुनने में आ रही है ना, एंग्जाइटी, डिप्रेशन और भी पता नहीं हाई ब्लड प्रेशर, पता नहीं क्या क्या सुनने में आ जाता है, राइट। तो वो चीज़ें ह्यूमन की लाइफ में एंटर करनी स्टार्ट कर जाती हैं। अगर हम बेसिक एस्पिरेशंस की बात करें क्या क्या है, तो सबसे पहला है हैप्पीनेस। जितना ज़्यादा आप खुश रह सकते हो उतना ज़्यादा खुश रहो, जितना ज़्यादा आप अपने ऊपर ध्यान दे सकते हो अपने ऊपर ध्यान दो, फिजिकली ध्यान दो, मेंटली ध्यान दो, इमोशनली ध्यान दो, अपने आप को फिजिकली स्ट्रांग बनाओ, ठीक है, अपने आप को मेंटली स्ट्रांग बनाओ, अपने आप को इमोशनली जो है स्ट्रांग बनाओ, तो आप वेलबींग है, ये वेलबींग होती है ये। नॉलेज, आप जितना ज़्यादा नॉलेज बुक्स पढ़ोगे या फिर जितनी भी आप नॉलेज गेन कर सकते हो उतना नॉलेज, नॉलेज गेन करो। अंडरस्टैंडिंग, दूसरे इंसान को समझना या फिर सिचुएशंस को समझना, प्रैक्टिकलिटी को समझना, कनेक्शंस बनाना और अपने बिलोंगिंग्स को एक तरीके से संभाल करके रखना, ये जो होती है ह्यूमन की बेसिक जो है एस्पिरेशंस होती हैं। आगे आता है हमारा aspiration reflect the multi faced nature of human existence. जो एस्पिरेशन होती है ना वो इंसान की एक मल्टी फेस्ड जो नेचर है उसको शोकेस करती है and serve as guiding principles in our pursuit of a fulfilling and meaning life. अब ये क्यों कहा गया कि एस्पिरेशन जो है एक मल्टीफेस्ड है? हो सकता है कि आपकी जो इच्छाएँ हों वो आपके लिए पॉजिटिव हो लेकिन दूसरे बंदे के लिए नेगेटिव हो, ऐसा हो सकता है ना। तो इसी वजह से मल्टीफेस्ड नेचर जो है वो कहा गया है। फॉर एग्जाम्पल, अभी हमारी डिज़ायर है कि हमें गाड़ी लेनी है, अब हमारे लिए तो ये चीज़ पॉजिटिव है, कंपनी वालों के लिए ये चीज़ पॉजिटिव है, सोसाइटी के लिए ये चीज़ पॉजिटिव है, लेकिन अगर नेगेटिविटी की, क्योंकि human values की यहाँ पे बात हो रही है, ह्यूमन की वैल्यू, ह्यूमन की जब बात होती है तो यहाँ पे बात नेचर की भी होती है। तो जब आपने गाड़ी ली तो सबके लिए पॉजिटिविटी वाली वाली बात है, लेकिन वही नेचर को हम इफेक्ट कर रहे हैं, राइट। तो ये एक मल्टीफेस्ड जो है नेचर दिखाता है ह्यूमन का। These aspiration are regardless of age, gender, caste, creed, nation and beliefs. ये जो एस्पिरेशंस हैं इसके अंदर एज का कुछ लेना देना नहीं है, जेंडर्स का लेना देना कुछ नहीं है, कास्ट का लेना देना नहीं है, क्रीड का लेना देना नहीं है, नेशन का लेना देना नहीं है, बिलीव्स का लेना देना नहीं है। अब मैं ये क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि एस्पिरेशन किसी के अंदर भी आ सकती है, चाहे कोई गाँव का हो, चाहे वो कोई शहर का हो, चाहे वो अमेरिका का हो, चाहे वो इंडिया का हो, हर किसी के अंदर अपने अपने डिज़ायर्स होते हैं, अपने अपने गोल्स होते हैं, अपने अपने ड्रीम्स होते हैं, राइट। और हर कोई उनको पूरा करना चाहता है, हर कोई अपनी एस्पिरेशंस को पूरा करना चाहता है। तो इसी वजह से यहाँ पे एस्पिरेशंस का इन सब चीज़ों से कोई लेना देना नहीं है। एस्पिरेशन में इंक्लूड, एस्पिरेशन के अंदर आप क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड कर सकते हो, तो यहाँ पे आप हैप्पीनेस एंड वेलबींग, मतलब कि खुश रहना और साथ ही साथ अपने आप को आ, अपने ऊपर ध्यान देना कह सकते हो। फिर उसके बाद है करियर सक्सेस की मैं करियर में ये अचीव कर लूँ, मटेरियल वेल्थ की मेरे पास ये वाली चीज़ हो, ये वाली चीज़ मुझे चाहिए, ये वाली चीज़ें, स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप्स की आपकी मम्मी पापा जो हैं या जो आपकी सिस्टर्स है, जो कज़न्स हैं, उनके साथ जो आपका बॉन्ड है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग जो है वो बना रहे। पर्सनल ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, जो आपकी पर्सनल ग्रोथ है और जो डेवलपमेंट है वो होती रहे टाइम टू टाइम, ठीक है। करियर सक्सेस अलग होती है और पर्सनल ग्रोथ अलग होती है। फिर उसके बाद हमारा नेक्स्ट जो है एक क्वेश्चन आता है, ये वाला क्वेश्चन जो है वो ए के टी यू में पूछा भी गया है एक बार। It is to be, to get, to become, मतलब कि टू बी क्या है, टू गेट क्या है, टू बिकम क्या है, ओके। और आप इसमें से, आपसे ये पूछा जा सकता है कि आप इसमें से क्या करना चाहोगे, तो आप इसमें से क्या करना चाहोगे वो तो मैं आपके ऊपर छोड़ता हूं, लेकिन यहाँ पे मैं समझाता हूं कि टू बी क्या होता है। जो इसका फोकस होता है ना टू बी का, वो ये होता है कि प्रेजेंट स्टेट में हम कैसे हैं, क्या कर सकते हैं, रेदर देन एक्सटर्नल अचीवमेंट्स। इसके अंदर हम एक्सटर्नल अचीवमेंट्स को अचीव करने की बात नहीं करते हैं, ठीक है। सेंटर्स ऑन इनर क्वालिटीज, ये सेंटर किस पे होता है, इसका जो मेन ध्यान होता है वो किसके ऊपर होता है, फोकस किस पे होता है, इनर क्वालिटीज पे, वैल्यूज पे, कैरेक्टर ट्रेट्स पे, that a person desire to embody. For example कि मुझे ऋतिक रोशन जैसी बॉडी चाहिए, मुझे सलमान खान जैसी बॉडी चाहिए, है ना। तो ये जो होती है वो इनर क्वालिटीज़ या फिर अपने कैरेक्टर को बिल्डअप करना, या फिर आपने देखा होगा कई बार आप कोई मूवी देखने जाते हो और उसका कैरेक्टर अपने साथ लेके आ जाते हो। फॉर एग्जाम्पल कोई मूवी देखने गया, बाहुबली देखने गया, ठीक है, और घर पे आने के बाद वैसे ही एक्ट कर रहे हैं, है ना। तो ये क्या हुआ, ये आप एक तरीके से टू बी पे फोकस हो गए। टू बी पे कैसे कि आप अपने इनर क्वालिटीज़ को, वैल्यूज़ को उस कैरेक्टर के हिसाब से जो है वो चेंज करने लग गए। यहाँ पे मैं किसी का रेफरेंस क्यों ले रहा हूँ, यहाँ पे मैं रेफरेंस इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि ये पर्सन की डिजायर है जो वो एम्बॉडी करेगा, और एम्बॉडी कब करेगा, जब उसके सामने एक प्राइम एग्जाम्पल, एक आइडियल होगा, है ना। तो इसलिए लोगों के आइडियल्स होते हैं जिनको वो कॉपी करते हैं कि हाँ यार मैं इस बंदे की तरह बनना चाहता हूँ, हाँ मैं आर्मी ऑफिसर, ये जो आर्मी ऑफिसर है ना इसकी तरह बनना चाहता हूँ, हाँ मैं इस पुलिसमैन की तरह बनना चाहता हूँ, ये सारी चीज़ें। Involve self acceptance, personality authenticity and embracing one's true nature. और इसके अंदर क्या क्या इन्वॉल्व होता है, इसके अंदर सबसे पहला है सेल्फ एक्सेप्टेंस, मतलब कि आप जैसे हो उसको ही आप एक्सेप्ट करो कि हाँ अगर मैं मोटा हूँ या मोटी हूँ तो मैं हाँ ठीक है ना, क्या दिक्कत हो गई, या फिर अगर मैं स्लिम हूँ या फिर स्लिम हूँ या नहीं हूँ, जो भी है आप खुद को एक्सेप्ट करो, जैसे भी हो आप एक्सेप्ट करो। दूसरा पर्सनल ऑथेंटिसिटी, कि आप जो हो वो आप ही हो ना, ये तो नहीं है आप किसी और कुछ और बनना चाह रहे हो और कुछ और बन गए हो। And embracing one's true nature, और किसी का जो ट्रू नेचर है उसको आप एम्ब्रेस करो। इन्वॉल्व्स क्वालिटी लाइक्स, इसके अंदर क्या क्या क्वालिटीज हो सकती हैं, बीइंग हैप्पी कि आप खुश रहो, kind, compassionate, loving, resilient and confident, ये कुछ इसकी क्वालिटीज होती हैं। फिर उसके बाद हम बात करते हैं टू गेट की, कि टू गेट क्या होता है। टू गेट होता है focus on acquisition of external positions. इसके अंदर मैं ये पालूं, मैं वो पालूं, है ना, ये ले लूं, वो ले लूं, तो ये जो एक्विजिशन होता है एक्सटर्नल पोजीशंस का, इसको हम बोलते हैं टू गेट। अचीवमेंट्स और एक्सपेरिमेंट्स, एक्सपीरियंसेस सॉरी, तो इसके अंदर क्या क्या होता है, अचीवमेंट्स हम अचीव करना चाहते हैं और एक्सपीरियंस लेना चाहते हैं कि मैं यहाँ पे घूमना चाहता हूँ, वो घूमना चाहता हूँ, एक्सटर्नल होता है टोटल, ठीक है। यहाँ पे इनर की बात नहीं कर रहे हैं हम, यहाँ पे हम किसकी बात कर रहे हैं, एक्सटर्नल की बात कर रहे हैं। Encompasses material gains, social recognition and accomplishments. इसके अंदर क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं, जैसे कि मटेरियल गेन्स हो गया कि ये वाली गाड़ी लेनी है, ये वाला मटेरियल लेना है, वो लेना है, फलाना। फिर इसके बाद सोशल रिकॉग्निशन कि हाँ यार मैं फेमस हो जाऊँ, मेरे को फेम मिल जाए। उसके अलावा क्या हो सकता है, अकम्प्लिशमेंट्स हो सकते हैं कि मैं ये अचीव कर लूँ अपनी लाइफ में एक्सटर्नली, ठीक है। Might include wealth, property, positions, status, um, award and etcetera. इसके अंदर आप वेल्थ को काउंट कर सकते हो, प्रॉपर्टी को काउंट कर सकते हो, पोजीशंस को काउंट कर सकते हो, स्टेटस को काउंट कर सकते हो, अवार्ड को काउंट कर सकते हो, ये सारी चीज़ें। फिर उसके बाद हम बात करते हैं लास्ट टॉपिक, सॉरी इसका लास्ट पॉइंट जिसका नाम है टू बिकम। टू बिकम के अंदर क्या होता है, फोकस ऑन पर्सनल ग्रोथ। इसके अंदर हम क्या बनना चाहते हैं, हमारी पर्सनल ग्रोथ कैसी है कैसी नहीं है, डेवलपमेंट एंड ट्रांसफॉर्मेशन, इसके बारे में हम बात करते हैं। Striving to become better through learning, gaining skills and etcetera. और इसके अंदर हम किसके ऊपर बात करते हैं, हम लर्निंग के ऊपर और गेनिंग स्किल्स के ऊपर बात करते हैं। बियॉन्ड एक्सटर्नल अचीवमेंट्स और positions and focus on personal evolution. और इसके अंदर हम एक्सटर्नल और एक्सटर्नल अचीवमेंट्स और पोजीशंस को हटाते हैं और इसके अंदर हम टोटल जो फोकस करते हैं वो अपने पर्सनल इवोल्यूशन के ऊपर करते हैं। तो चलिए फिर उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। तो आगे आता है हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो कि है requirements for fulfilling basic human aspirations की क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं ह्यूमन की बेसिक एस्पिरेशंस जो है उनको पूरा करने के लिए। तो सबसे पहले हमें हैप्पीनेस चाहिए होती है, जो कि हम पीछे पीछे भी डिस्कस कर चुके हैं। Happiness and wellbeing, health and vitality, vital health और वाइटलिटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर उसके बाद है रिलेशनशिप्स एंड कनेक्शन, फिर उसके बाद है personal growth and fulfilment, purpose and meaning. तो ये पांच चीज़ें हैं जो कि रिक्वायर्ड हैं ह्यूमन की जो है वो एस्पिरेशंस को पूरा करने के लिए। एंड I hope जो है आप इन चीज़ों को एक्सप्लेन भी ईजिली कर सकते हो, तो इसी वजह से मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं किया है। अगर आपके पास ये क्वेश्चन आता है तो आपको ये पांचों पॉइंट्स भी एक्सप्लेन करने हैं। To address the personal state of our society and help fulfill these aspirations, we can consider the solutions. अब एक क्वेश्चन और आता है कि जो हमारी प्रेजेंट सिचुएशन है, जो हमारी प्रेजेंट स्टेट है, क्या उसके हिसाब से हम इन सारी एस्पिरेशंस को पूरा कर पा रहे हैं? अगर कर पा रहे हैं तो कैसे कर पा रहे हैं, और अगर नहीं कर पा रहे हैं तो कैसे नहीं कर पा रहे हैं, हमें क्या क्या सॉल्यूशंस चाहिए। तो देखो, आप सारी की सारी एस्पिरेशंस को पूरा तो नहीं कर पा रहे हो, राइट? तो आपको यहाँ पे सॉल्यूशन ही बताना है। सॉल्यूशन क्यों बताना है? क्योंकि AKTU यही चाहता है कि आप सॉल्यूशंस बताओ, या फिर जो आपका एग्जामिनर है वो यही चाहता है कि आप सॉल्यूशंस बताओ, तो आप सॉल्यूशंस बताओगे। और यहाँ पे मैंने आठ टाइप के सॉल्यूशन लिखे हुए हैं, आप यहाँ पे सारे के सारे सॉल्यूशंस लिख सकते हो, सारे के सारे याद रह जाते हैं तो सारे के सारे लिख देना। सबसे पहला है एजुकेशन एंड हेल्थ, एक्सप्लेन करना है। कम्युनिटी एंगेजमेंट, इसे भी मतलब ये जो आठ आठों पॉइंट है ना, इन सबको ही एक्सप्लेन करना है। और इसके अंदर एजुकेशन एंड हेल्थ केयर के अंदर आप लिख सकते हो कि बीमारियां आ जाती हैं, कॉस्टली होती हैं दवाइयाँ एंड एक्सेट्रा एक्सेट्रा, और फाइनेंशियली कंडीशन नहीं होती हैं, तो इसी वजह से हमारे पास सॉल्यूशन ये है कि हम उन मेडिसिन्स को जो है वो अपने जो आसपास का एरिया है उसको साफ़ रखें, ठीक है, और वो जो मेडिसिन्स हैं आ, उनका कोई ऑल्टरनेटिव ढूंढे जिससे कि हम आ, उसको कॉस्ट इफेक्टिव बना सकें। यहाँ पे आपको एक तरीके से बिजनेस माइंड दौड़ाना पड़ेगा कि आप ह्यूमन एक सोसाइटी के लिए जो है वो एक क्या कर रहे हो, एक वेलफेयर कर रहे हो, एक अच्छी अच्छी चीज़ के लिए बात कर रहे हो। कम्युनिटी एंगेजमेंट मतलब कि आप किसी एक सोसाइटी में रहते हो, आप वहाँ पे लोगों से बातचीत करो कि हम किस तरीके से अपनी सोसाइटी को और ज़्यादा बेटर कर सकते हैं, क्या क्या चीज़ें जो हैं हमारी सोसाइटी में और बेटर हो सकती हैं। सस्टेनेबल मैनेजमेंट का मतलब है कि जो भी आप सॉल्यूशन अपनाओ वो लंबे समय तक चलने वाला हो। फॉर एग्जाम्पल रोड आपने अपनी सोसाइटी में डलवाया, ठीक है, आप अपने अपने पैसे जो है कंट्रीब्यूट करें, आपने अपनी सोसाइटी के अंदर रोड जो है वो आपने डलवाया। अब वो जो रोड है वो किस तरीके से डलना चाहिए जो वो है लंबे समय तक टिके, ये हमारा हो गया थर्ड पॉइंट। फिर उसके बाद है personal development programme, PDP. PDP जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। फॉर एग्जाम्पल कि आपको किस तरीके से चलना है, किस तरीके से बैठना है, किस तरीके से बोलना है, कितना स्माइल करना है, ये सारी चीज़ें जब आएंगी, जब आप उसमें इंटरव्यूज़ में जाओगे तब आपको पीडीपी की जो अहमियत है वो पता चलेगी, क्योंकि पीडीपी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है कॉर्पोरेट वर्ल्ड के अंदर, ठीक है। रियल लाइफ में तो इतना ज़्यादा कोई ध्यान नहीं देता है, लेकिन हाँ कॉर्पोरेट वर्ल्ड के अंदर ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। मेंटल हेल्थ सपोर्ट की हम किस तरीके से जो लोग अलोन हैं, अकेले हैं, एंग्जाइटी में हैं, डिप्रेशन में हैं, उन लोगों को किस तरीके से सपोर्ट दे सकते हैं, किस तरीके से हम प्रिवेंशन कर सकते हैं कि ये लोग डिप्रेशन या उन सब चीज़ों में ना आए। एथिकल गवर्नेंस, एथिकल गवर्नेंस का मतलब यह है कि किस तरीके से हम एथिकली जो है वो अपने आसपास का एक लीडर बन सकते हैं कि हाँ यार ये गलत हो रहा है, आप आवाज़ उठाओ, ठीक है। एक ह्यूमन के ऊपर कोई राइट्स छीन रहा है, कोई कुछ कर रहा है, तो आप आवाज़ उठाओ, तो ये गवर्नेंस हो गई। Cultural appreciation and diversity, cultural appreciation का मतलब क्या है कि अगर कोई आ, किसी कल्चर के अंदर कोई चीज़ अच्छी हो रही है, कोई चीज़ बुरी हो रही है, तो फिर आप उस कल्चर को जो है अप्रिशिएट करो और डाइवर्सिटी के अंदर आप सपोर्ट करो कि अगर आपका कोई और कल्चर है, दूसरा कल्चर, मतलब मान के चलो आप एक कल्चर से डिपेंड वो हो, बिलोंग बिलोंग करते हो और दूसरे कल्चर में कुछ अच्छा हो रहा है, so you should also take participation in that, right. तो क्या होगा इससे कल्चर एप्रिसिएशन जो है वो बढ़ेगा। ओके, टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स की जो टेक्नोलॉजी है उसके अंदर हम किस तरीके से एडवांसमेंट्स कर सकते हैं, अपना कंट्रीब्यूशन क्या दे सकते हैं सोसाइटी की तरफ, ये इसके अंदर आपको सॉल्यूशंस के अंदर बात करनी है। These solutions require collaboration, understanding and collective efforts from individuals, क्योंकि हमें पता है अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ सकता, तो इसी वजह से जो सॉल्यूशंस होते हैं ये कोलैबोरेशन मांगते हैं, ये अंडरस्टैंडिंग मांगते हैं, ये कलेक्टिव एफर्ट मांगते हैं from individual communities, organize and government, organizations and governments. तो इन सब का जो है कोलैबोरेशन, इन सब की अंडरस्टैंडिंग, इन सब का कलेक्टिव एफर्ट जो है वो हमारे सॉल्यूशंस को जो है और ज़्यादा इलेबरेट कर देगा। तो इसी के साथ दोस्तों आगे बढ़ते हैं, तो आगे आता है हमारा राइट अंडरस्टैंडिंग। और दोस्तों आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल unique appsites को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों को, और प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए, कोई डाउट तो नहीं है, कोई सजेशन तो नहीं है। और इसके साथ हम आगे बढ़ते हैं, तो हमारा आता है राइट अंडरस्टैंडिंग। तो राइट अंडरस्टैंडिंग जो ये आया है ना, ये आया है बुद्धा, लॉर्ड बुद्धा, गौतम बुद्धा जो हैं उनकी, उनके आठ जो हैं फोल्ड पाथ्स हैं, नोबल पाथ्स हैं, उसमें से एक नोबल पाथ है राइट अंडरस्टैंडिंग। तो ये जो कॉन्सेप्ट है ये आप कह सकते हो कि वहाँ से एक तरीके से डिराइव किया गया है, वहाँ से लिया गया है, एक तरीके से कह सकते हैं। तो राइट, ये जो सब्जेक्ट है, ये जो एट पाथ्स हैं, नोबल पाथ्स हैं, ये भी आप लोग पढ़ने वाले हो और ये पढ़ोगे आप I T C S Indian traditions culture and society subject के अंदर, और जो कि ये भी एक नॉन क्रेडिट सब्जेक्ट है और शायद ये थर्ड ईयर के अंदर है। तो चलिए इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं। तो आगे आता है हमारा right understanding refers to having a clear and accurate understanding of how things are in world and in our lives. कि राइट अंडरस्टैंडिंग क्या है कि हमें एक क्लियर और एक्यूरेट अंडरस्टैंडिंग हो कि किस तरीके से हमारी दुनिया है उसके अंदर चीज़ें होती हैं और किस तरीके से हम अपने लाइफ्स को उस हिसाब से ढाल ढालना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल हम यहाँ पे छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं घरों का, ठीक है। अब अगर हम हिली एरियाज़ की बात करें तो हिली एरियाज़ जो होते हैं उनके अंदर जो घर होते हैं वो हट टाइप में होते हैं, राइट। ऐसे होते हैं ट्रायंगुलर शेप में, ऊपर का जो हेड होता है उनका। और वहीं अगर हम यहाँ पे दिल्ली एनसीआर या फिर जो नॉर्मल जहाँ पे रेनी रेन पड़ती है वहाँ पे जो एरियाज़ होते हैं वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे हम फ्लैट सर्फेसेज रखते हैं ऊपर, राइट। तो ये आप अंडरस्टैंडिंग समझ सकते हो, राइट अंडरस्टैंडिंग समझ सकते हो कि जिस हिसाब से आपका मौसम होगा उस हिसाब से हमें घर बनाने हैं। तो एक तरीके से आप राइट अंडरस्टैंडिंग की तरफ ले सकते हो, एक एग्जाम्पल की तरह ले सकते हो। It means seeing things as they are without getting caught up in distorted और फॉल्स व्यूज। मतलब कि आप ये देखो कि जैसी चीज़ें हैं, ये नहीं कि आप झूठी मूठी चीज़ों के अंदर जो है फंस गए क्योंकि आपके ओपिनियंस अलग हैं या फिर आपके देखने का नज़रिया अलग है। ये नहीं है, ये मतलब नहीं है कि आपकी राइट अंडरस्टैंडिंग ना हो आपके पास। ओपिनियंस अलग होना बिल्कुल सही है, अलग नज़रिया होना वो भी सही है, लेकिन आपको राइट अंडरस्टैंडिंग भी होनी चाहिए जिसकी वजह से आप फॉल्स इन्फॉर्मेशन के अंदर या फिर फॉल्स चीज़ों के अंदर जो है, फॉल्स व्यूज़ के अंदर जो है ना फंस जाओ। फिर उसके बाद है it involves understanding that life involves both joy and suffering and suffering arises from our desires. ये इन्वॉल्व करता है, इसके अंदर क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं कि जॉय और सफरिंग, जॉय और सफरिंग दो चीज़ें हैं। जॉय का मतलब खुशी और सफरिंग का मतलब दुख, राइट, इनडायरेक्टली दुखी है। और जो दुख अराइज होते हैं वो अराइज होते हैं हमारी डिज़ायर से। डिज़ायर से कैसे अराइज होते हैं? अब मान के चलो कि आपको एक घर लेना है, ठीक है। अब घर लेने के लिए आपको लोन वगैरह लेना पड़ा, मान के चलो ईएमआई लेनी पड़ी या उधार पैसे लेने पड़े, एंड आप जॉब से इतना अर्न कर रहे थे या कर रहे हो कि आप उसकी ईएमआई जो है वो दे पा रहे हो, लेकिन बस दे पा रहे हो, कुछ सेव वगैरह नहीं कर पा रहे हो, तो एक तरीके से आप सफ़र ही कर रहे हो, ठीक है। पेट काट के आप उस घर को लिया एंड आप उसकी ईएमआई पे कर रहे हो, एंड जितना मुझे पता है कॉर्पोरेट वालों की आधी लाइफ तो ईएमआई पे करने में ही चली जाती है, राइट। अटैचमेंट एंड इग्नोरेंस, और साथ ही साथ क्या अटैचमेंट और इग्नोरेंस जो होती हैं वो भी आपको सफ़र करवाती हैं लाइफ के अंदर, ठीक है। कोई दोस्त है वो आपको धोखा दे के चले जाए तो अटैचमेंट जो है आपको वो आपको सफ़र करवाएगी। इग्नोरेंस, आप किसी से सोच रहे हो कि ये बंदा मैं यहाँ पे एंटर कर रहा हूँ, यार ये बंदा तो मुझे थोड़ा थोड़ा वो देगा ज़रूर, एप्रिसिएशन देगा ज़रूर, या मुझे देख के हाई हेलो तो करेगा, और उसने इग्नोर कर दिया तो आपको सफरिंग होगी, आपको दुख होगा, right. It involves meaning means recognition that everything in life is interconnected and constantly changing. Right understanding का मतलब ये भी कह सकते हो आप कि आप रिकॉग्नाइज कर रहे हो कि लाइफ के अंदर ना हर एक चीज़ जो है वो इंटरकनेक्टेड है और साथ ही साथ कॉन्स्टेंटली चेंज हो रही है। ये नहीं है कि कॉन्स्टेंटली वहीं की वहीं है। क्या हमारी टेक्नोलॉजी आज की टाइम में वहीं की वहीं है? क्या हमारे जो थिंकिंग है वो आज वहीं की वहीं है? नहीं, टाइम के साथ क्या होता है, हर एक चीज़ जो होती है वो चेंज होती है, एडवांस होती है, राइट। तो यहाँ पे भी राइट अंडरस्टैंडिंग यही है।
Understanding this helps us adapt to changes and not get into attach to things that are bound to change. मतलब कि ये जो राइट अंडरस्टैंडिंग है हमें हेल्प करती है अडेप्ट करने में लाइफ को, कि जो हमारी लाइफ के अंदर चेंज है ना वो सही है और हमें इसी के हिसाब से ही चेंज होना चाहिए। फॉर एग्जांपल, हम जब छोटे थे तो उस टाइम पे हमारे पास जो कीपैड फ़ोन्स होते थे वो होते थे, फिर उसके बाद टाइम बदला तो टच स्क्रीन फ़ोन्स आए, तो हमने कितनी जल्दी अडेप्ट कर लिया ना, है ना। तो इसी तरीके से हमें हमारी राइट अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि टाइम के साथ जो चीज़ें हैं बदलती हैं और हमें उन्हीं के साथ अडेप्ट होना पड़ता है, और साथ ही साथ कि हमें उन चीज़ों से अटैच नहीं होना जिन चीज़ों का हमें पता है कि वो चेंज होनी ही होनी है। ओके, चलिए फिर उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। तो आगे आता है हमारा difference between happiness, unhappiness, prosperity है, वेल्थ। और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपसे पूछा जा सकता है, दो नंबर में भी पूछा जा सकता है, पाँच नंबर में भी पूछा जा सकता है, एज वेल एज दस नंबर में भी पूछा जा सकता है। तो चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं हैप्पीनेस से। और मैंने सबसे पहले आपको मैं समझा देता हूँ किस तरीके से मैंने आंसर्स जो है प्रिपेयर करे हैं। तो सबसे पहले मैंने डिफाइन किया है, फिर उसके बाद मैंने हैप्पीनेस किन किन चीज़ों के ऊपर डिपेंड करती है या फिर एसोसिएट करती है उन पॉइंट्स को लिख दिया है। मैंने हर एक टॉपिक के अंदर पाँच पाँच पॉइंट्स लिखे हैं, तो आपको डिफ्रेंशिएट करने में भी ज़्यादा मुश्किल बिल्कुल भी नहीं आने वाली है। तो सबसे पहले हैप्पीनेस की बात करते हैं। It is positive emotion and mental state characteristic by feeling of joy, contentment and satisfaction. मतलब कि पॉजिटिव थॉट्स जो होते हैं, पॉजिटिव इमोशंस जो हैं, अगर हमारे मन के अंदर आ रहे हैं, हमें फील हो रहे हैं, तो फिर एक तरीके से हम उसे हैप्पीनेस कह सकते हैं। सेटिस्फैक्शन भी इसके अंदर काउंट होती है। It is a subjective experience that varies person to person. और ये एक सब्जेक्टिव एक्सपीरियंस है, हो सकता है कि आपको कुछ और करके मज़ा आता हो, कि, कि कुछ लोगों को जो है वो गाड़ी चला के मज़ा आता है, है ना, कुछ लोगों को ट्रैवल करके मज़ा आता है, कुछ लोगों को बुक रीडिंग करके मज़ा आता है, है ना, तो हैप्पीनेस मिलती है, सॉरी मज़ा नहीं, हैप्पीनेस मिलती है। तो आप ये सब्जेक्टिव हो सकता है कि पर्सन टू पर्सन ये वेरी करे, ठीक है। हैप्पीनेस is associated with, अब ये नहीं है कि मैंने जो आंसर्स लिखे हुए हैं खाली आप वही uh, लिखोगे, अगर आपके मन में कुछ और थॉट्स हैं तो आप इसको जितना ज़्यादा लिख सकते हो लिखो, ठीक है। तो इसी के साथ फिर देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट क्या है, happiness is associated with. Happiness किन किन चीज़ों से एसोसिएटेड है, तो यहाँ पे हमारे पांच पॉइंट्स है। सबसे पहला पॉइंट है पॉजिटिव इमोशंस। पॉजिटिव इमोशंस जैसे कि जॉय हो गया, लव हो गया, ग्रेटिट्यूड हो गया, आपको कोई इज्जत दे कितना अच्छा लगता है ना। uh, फिर उसके बाद है कंटेंटमेंट, पॉजिटिव थॉट्स। तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं वो पॉजिटिव इमोशंस जो हैं वो खुशी के जो है वो बढ़ाती हैं। Satisfaction with your life, satisfaction with life मतलब कि जो जो भी चीज़ जो भी चीज़ें जो भी रिसोर्सेज आपके पास है आप उससे सेटिस्फाइड हो। अगर आपके पास आईफोन नहीं है, आपके पास कोई और फ़ोन है एंड आपको वो सेटिस्फाइड हो कि हाँ यार मेरे पास फ़ोन तो है ना यार, मैं कॉल वॉल तो कर पा रहा हूँ ना, मैं सारी चीज़ों से कनेक्टेड तो हूँ, आप सेटिस्फाइड हो तो आपको एक हैप्पीनेस मिलेगी, आप दुख नहीं रहोगे, आप सफ़र नहीं करोगे at least. Emotion wellbeing, emotional wellbeing का मतलब है कि आपकी मेंटल हेल्थ बहुत अच्छी है, आप पॉजिटिव आउटलुक जो है आपका लाइफ का वो बहुत अच्छा है, फिजिकली आप बहुत ज़्यादा हेल्थी हो, तो फिर आप जो है एक तरीके से हैप्पी लाइफ जो है वो आप स्टे कर रहे हो। फुलफिलमेंट डिज़ायर्स, फुलफिलमेंट डिज़ायर्स का मतलब है कि आपकी कुछ इच्छाएं आई कि चलो यार मैं यहाँ पे घूमने आता हूँ, चलो मैं ये वाली बुक पढ़ लेता हूँ, चलो मैं ये वाली आ, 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 जो है वीडियो देख लेता हूँ, है ना। तो ये जो है फुलफिलमेंट है डिज़ायर्स का, और यहाँ से भी आपको खुशी मिलती है। सब्जेक्टिव एक्सपीरियंस, सब्जेक्टिव एक्सपीरियंस की बात करें, what bring happiness to one may differ, और यहाँ पे अलग-अलग लोगों की लाइफ में अलग-अलग चीज़ें जो हैं वो खुशी ला सकती हैं, तो इसलिए वो भी पर्सन टू पर्सन डिफर करता है और वो भी आप चीज़ें यहाँ पे लिख सकते हो। फिर उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं तो आगे आता है हमारा नेक्स्ट पॉइंट जिसका नाम है अनहैप्पीनेस। और अनहैप्पीनेस क्या होती है? जस्ट हैप्पीनेस का अपोजिट यहाँ पे आप लिख सकते हो। नेगेटिव इमोशंस होते हैं, मेंटल स्टेट जो होती है, फिजिकल स्टेट जो होती है वो अच्छी नहीं होती है, आपको खुशी नहीं होती है, डिसकंटेंटमेंट होता है, डिससेटिस्फैक्शन होता है, किसी भी चीज़ से सेटिस्फाइड नहीं हो, फ़ोन है तो यही वाला क्यों नहीं है, फलाना क्यों नहीं है, तो आप कुल मिलाकर के दुखी रहते हो, तो आपको अनहैप्पीनेस का जो है वो भाव अपने मन के अंदर आएगा। कॉज्ड बाय लॉस, डिसअपॉइंटमेंट और अनफुलफिल्ड डिजायर, ये किस वजह से होता है? या तो आपको कोई लॉस हो जाए, ठीक है, आपके डिसअपॉइंटमेंट हो जाए, आप किसी से डिसअपॉइंट हो गए। फिर उसके बाद क्या है, अनफुल अनफुलफिल्ड डिजायर्स कि आपने पापा से कहा पापा मुझे ये वाली टॉफ़ी चाहिए और पापा ने नहीं दिलवाई, तो फिर आपको अनहैप्पीनेस होगी, ठीक है। कैन बी एसोसिएटेड विद, किन किन चीज़ों से एसोसिएटेड होती है, तो यहाँ पे हमारे पास फिर से पांच पॉइंट्स है। सबसे पहला है नेगेटिव इमोशंस, सैडनेस हो सकती है, एंगर हो सकता है, फ्रस्ट्रेशन हो सकती है, डिसअपॉइंटमेंट हो सकता है, और भी कई सारी चीज़ें आप लिख सकते हो, जेलेसी भी लिख सकते हो। Dissatisfaction with life, same satisfaction जैसे होता है वैसे डिससेटिस्फैक्शन होता है। इमोशनल डिस्ट्रेस, एंग्जाइटी होना, स्ट्रेस होना, होपलेसनेस होना, हेल्पलेसनेस होना, है ना। होपलेसनेस हो गई कि आपके पास कोई होप ही नहीं है। मान के चलो कि कोई बंदा है उसके पास स्किल्स नहीं है और, और प्लेसमेंट्स का टाइम जा चुका है, अब उसके पास बंदे के पास जॉब भी नहीं है, तो वो होपलेस है। होपलेसनेस से उसे अनहैप्पीनेस फील होगी। हेल्पलेसनेस मतलब कि उसकी उसे किसी की हेल्प चाहिए अपने प्रोजेक्ट के अंदर, लेकिन कोई हेल्प करने वाला नहीं है, तो हेल्पलेसनेस हो गई क्योंकि उसे डांट पड़ने वाली, उसके इंटरनल के मार्क्स बेकार चले जाएंगे, तो इसलिए अनहैप्पी हो रहा है वो। फिर उसके बाद है अनफुलफिल्ड डिजायर्स। अनफुलफिल्ड डिजायर्स के अंदर क्या है, नॉट मीट डिजायर्स, कि हमारे आपकी डिजायर्स पूरी ना होना, टॉफी नहीं मिली, है ना, गो, गोल्स और एक्सपेक्टेशन जो है वो पूरी ना होना। सब्जेक्टिव एक्सपीरियंस की जो सब्जेक्टिव एक्सपीरियंस है आपका वो अलग अलग हो सकता है, कि आपको हो सकता है कि अलग अलग चीज़ों से अलग अलग सेटिस्फेक्शन ना मिले, ठीक है। फॉर एग्जांपल लाइट नहीं आ रही, आप दुखी बैठे हो, सफ़र कर रहे हो, सेटिस्फाइड नहीं हो, है ना, तो ये सब्जेक्टिव एक्सपीरियंस हो सकता है कि आप किसी भी चीज़ से दुखी हो सकते हो, ये पर्सन टू पर्सन वेरी करता है। फिर उसके बाद हम आते हैं हमारे नेक्स्ट थर्ड पॉइंट पे जिसका नाम है प्रॉस्पेरिटी। तो प्रॉस्पेरिटी जो है वो डिपेंड करती है वेल्थ के ऊपर, ये लाइन आप लिख सकते हो, क्योंकि प्रॉस्पेरिटी का मतलब होता है वेलबींग और सक्सेस। वेलबींग का मतलब होता है अपने ऊपर ध्यान देना, फिजिकली, मेंटली, इमोशनली, हर एक चीज़ से। Typically associated with material abundance, जो मटेरियल अबेंडेंस होती है, अबेंडेंस का मतलब क्या होता है, पूर्ति, ठीक है, आ, मतलब कि मटेरियल्स जो हैं आपके पास, जो भी गाड़ी है, बंगला है, या जो भी जो भी जिस टाइप का भी जो भी आपका फर्नीचर आपको चाहिए, वो सब आपके पास है, तो आप मटेरियल अबंडेंस जो है आप कह सकते हो। फाइनेंशियल सिक्योरिटी है आपके पास, overall flourishing in various aspects of life, कि मतलब वेरियस एस्पेक्ट जो है अलग अलग लाइफ के एस्पेक्ट्स में आप जो है वो कुल मिलाकर के खुश हो, ठीक है, तो आप उसे प्रोस्पेरिटी कहोगे। कैन बी एसोसिएटेड विद, अब किन किन चीज़ों से एसोसिएटेड है जी? सबसे पहला है वेलबींग। वेलबींग का मतलब क्या है कि फिजिकल, मेंटल और इमोशनल एस्पेक्ट्स पे। फिर उसके बाद है सक्सेस एंड अचीवमेंट। पर्सनल और प्रोफेशनल गोल्स जो है वो आप ग्रोथ की तरफ जा रहे हो। आप अगर बनना चाहते हो सॉफ्टवेयर डेवलपर और आप बन गए, अगर आप बनना चाहते हो डेटा एनालिस्ट और आप बन गए, आप डेटा साइंटिस्ट बनना चाहते हो और आप बन गए, तो ये जो होती है आपकी सक्सेस और अचीवमेंट जो है एक तरीके से प्रॉस्पेरिटी के अंदर काउंट होती है। और यही चीज़ जो है अचीव करने के लिए फिजिक्स वाला लेके आया है आपके लिए कुछ बेहतरीन कोर्सेज, जैसे कि decode DSA with C plus plus का कोर्स। और इस कोर्स के अंदर जो है आपको इतनी सारी फैसिलिटीज़ मिलने वाली हैं, वो भी इतने सस्ते दाम में कि आपको कहीं और मिलेंगी ही नहीं। अगर हम बात करें कि क्या क्या फैसिलिटीज़ आपको मिलने वाली हैं, तो सबसे पहले आपको एंड टू एंड जो है इस प्रोजेक्ट पर काम करवाया जाएगा, इंटर्नशिप्स मिलेंगी, डेढ़ सौ प्लस आवर्स का जो है क्लासेस होंगी, 150 प्लस आवर्स की जो है क्लासेस होंगी। साथ ही साथ ये जो कोर्स होगा वो आपको दो साल तक का डैशबोर्ड एक्सेस मिलेगा। साथ ही साथ जो 80 परसेंट जो क्लासेस है वो आपकी स्केड्यूल्ड है, तो फिर जो आपका कॉलेज का टाइमिंग है वो भी डिस्टर्ब नहीं होगा। साथ ही साथ जो लाइव क्लासेस है उसके अंदर आपकी डाउट सेशन भी लिए जाएंगे। अगर मैं रिक्वायरमेंट्स की बात करूँ तो रिक्वायरमेंट्स के अंदर सिंपल सी कुछ कुछ चीज़ें हैं, जैसे कि I three processor चाहिए, मिनिमम जो है आपके पास लैपटॉप होना चाहिए, चार जी बी की रैम होनी चाहिए और साथ ही साथ छः मंथ का जो है आपके अंदर डेडिकेशन होना चाहिए कि आप इस कोर्स को जो है कंप्लीट कर सको। और साथ ही साथ अगर हम ट्रेनर्स की बात करें कि कौन-कौन आपको ट्रेन कर रहा है, तो जैसे जो ट्रेनर्स हैं गूगल के या फिर जो LinkedIn में काम कर चुके हैं, जो फिनटेक कंपनीज में जो काम कर चुके हैं लोग, वो आपको इसके लिए जो है सिखाने वाले हैं। तो ये जो पीडब्ल्यू की स्किल्स की तरफ से जो कोर्स है वो बहुत बेहतरीन है। अगर हम कुछ और फीचर्स की बात करें तो यहाँ पे आपको पीडब्ल्यू स्किल्स जो है एक ऑप्शन मिलेगा, जहाँ पे आपको सारे के सारे जो कोडिंग जो एनवायरनमेंट्स है वो एक जगह मिल जाते हैं। तो आपको बार बार ज़्यादा खर्चा करने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा टूल्स खरीदने की ज़रूरत नहीं है, सारी चीज़ें एक ही मिल जाएंगी। और साथ ही साथ ये लोग आपको दे रहे हैं जॉब पोर्टल, जिसके ऊपर आप जॉब जो है अपनी सर्च आउट कर सकते हैं और आपको ये एश्योरेंस भी देंगे कि आपकी जॉब जो है वो लग जाएगी। तो दोस्तों प्लीज़ जो है आप इस कोर्स के अंदर ज़रूर से जो है एनरोल कर लीजिएगा, बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। और इसके साथ आप क्योंकि मेरे व्यूअर्स हैं तो आपको मिलेगा स्पेशल डिस्काउंट, और स्पेशल डिस्काउंट के लिए आप यूज़ कीजिए U N I five hundred जो है कोड है, ये मोबाइल एप्लीकेशंस के ऊपर जो है वो कोड वर्क करेगा U N I five hundred. इसको यूज़ करने से आपको इस कोर्स के ऊपर पाँच सौ रुपये का एडिशनल जो है वो डिस्काउंट मिल जाएगा। तो दोस्तों सब बिना समय गवाए इस कोर्स को जो है वो आप एनरोल कर लीजिएगा, बहुत ज़्यादा बेनिफिट है एंड आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा। तो इसी के साथ हम जंप करते हैं अपनी वीडियो के ऊपर। तो इसी के साथ हम जंप करते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर, जिसका नाम है अबेंडेंस। ये थर्ड पॉइंट है हमारा। और अबेंडेंस के मतलब क्या होता है कि मटेरियल अबेंडेंस होना, मटेरियल की जो है पल, पूर्ति होना अपने पास, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी होना कि हाँ हाँ अगर भाई साहब मेरे पास पैसे हैं, मैं स्टेबल हूँ, ये नहीं है कि मेरे पास अगर मेरी जॉब चली जाए, मेरा बिजनेस दो तीन दिन के लिए बंद हो जाए तो फिर मैं स्टेबिलिटी अपनी लॉस कर दूंगा, ऐसा कुछ नहीं है। डेली का कमाना डेली का खाना, ऐसा वाला हिसाब नहीं है। तो आप फाइनेंशियली स्टेबल हो। Resources that contribute to comfort, contribute to comfort, जो रिसोर्सेज आपको कॉन्ट्रीब्यूट करती हैं कंफर्ट की तरफ, ज़रूरी नहीं है कि आपके पास हो, लेकिन कॉन्ट्री मतलब अगर मतलब ज़रूरी नहीं है सबके पास हो, लेकिन है आपके पास तो आप प्रॉस्पेरस हो। फॉर एग्जाम्पल गाड़ी हो गई है ना, हर किसी के पास गाड़ी होना ज़रूरी थोड़ी ना है, कंपलसरी कोई लॉ थोड़ी ना है, लेकिन आपके पास है तो आप प्रॉस्पेरस हो, क्योंकि वो आपको एक ऐसा रिसोर्स है जो आपको कंट्रीब्यूट कर रही है कंफर्ट की तरफ, है ना। And fulfilling life, fulfilling life का मतलब क्या है कि जो आपकी लाइफ की जो जितनी भी ज़रूरतें हैं वो पूरी कर रही हो तो आप अबेंडेंस हो। फिर उसके बाद है लाइफ पर्सनल फुलफिलमेंट, जैसे कि पर्पस इन लाइफ, कोई भी आपका पर्पस है लाइफ के अंदर वो आपका पूरा हो जाए तो फिर आप प्रॉस्पेरो प्रॉस्पेरस हो। Flourishing relationships, health, career and etcetera. Flourishing का मतलब क्या है कि रिलेशनशिप्स आपकी खुशहाल चल रही हैं, हेल्थ जो है बढ़िया चल रही है, करियर बढ़िया चल रहा है, और भी कई सारी चीज़ें, तो आप फ्लरिश्ड हो, मतलब प्रॉस्पेरस हो, है ना। फिर उसके बाद हम जंप करते हैं वेल्थ के ऊपर। अब वेल्थ क्या होती है? रेफर टू अबेंडेंस, ये भी वेरी लार्ज क्वांटिटी अबेंडेंस जो है वो भी इसकी होती है, लेकिन इसके अंदर किस चीज़ की अबेंडेंस होती है? वैल्यूएबल रिसोर्सेज की। वैल्यूएबल रिसोर्सेज जैसे पैसा, एसेट्स, पोजीशंस, ओइंग समथिंग, ठीक है, मतलब कि कुछ भी आपके पास है, पैसा है, एसेट्स है, ज्वेलरी है, प्रॉपर्टी है, तो ये सारी चीज़ें आप क्या है, वेल्थी हो। ओके, इंडिकेट फाइनेंशियल और material resources that provide security, opportunities and certain standards of life. अब क्या होता है, प्रॉस्पेरिटी के अंदर आपका स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ नहीं होता है, ठीक है, स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ नहीं होता है, मतलब कि आपके पास जो भी रिसोर्सेज है आप उनसे खुश हो, सेटिस्फाइड हो, तो फिर आप प्रॉस्पेरस हो। लेकिन अगर आपके पास चीज़ें ऐसी हैं कि आप उन्हें बढ़ा सकते हो, कभी भी चाहे जो भी चीज़ चाहे वो खरीद सकते हो, तो फिर आप वो वेल्थी हो, है ना, वेल्थी हो आप वो। चलिए यहाँ पे हम बात किस किस चीज़ की करते हैं, सिक्योरिटी की करते हैं। सिक्योरिटी किसकी? फाइनेंशियल सिक्योरिटी कि हाँ यार अगर बाई चांस मेरी जॉब वॉब भी चली जाती है ना, मेरा बिजनेस भी बंद हो जाएगा, जब भी मेरे को कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे मैं एग्जांपल लेना चाहूँगा अश्नीर ग्रोवर का। अश्नीर ग्रोवर को भारत पे से निकाल दिया गया, लेकिन फिर भी वो बंदा मजे ले रहा है ज़िंदगी के। क्यों ले रहा है? क्योंकि वो वेल्थी है। वेल्थी है मतलब कि उसके पास फाइनेंशियल अबेंडेंस है, वैल्यूएबल रिसोर्सेज हैं उसके पास, पैसा बहुत है, पोजीशंस हैं, बहुत सारी कंपनीज को वो ओन करता है, ओन मतलब कि शेयर्स तो ओन करता ही है, है ना। तो इस तरीके से आप एग्जाम्पल्स जो है वो ले सकते हो। उसका एक स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग भी है, हायर सोसाइटी में रहते हैं भाई साहब। कैन बी एसोसिएटेड विद, किन किन चीज़ों से एसोसिएटेड होती है आपकी वेल्थ? तो सबसे पहला है फाइनेंशियल रिसोर्सेज, पैसा और एसेट्स। मटेरियल पोजीशंस की बात करें तो property, goods and etcetera. Economic security जैसे कि नीड एंड फ्यूचर सिक्योरिटी, मतलब कि अपनी सात पुश्तों के लिए करके जाना, आप ये भी इकोनॉमिक सिक्योरिटी एक तरीके से आप कह सकते हो। Opportunities and choices, opportunities and choices का मतलब क्या है कि हायर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग होता है वो हाई होता है, मतलब कि अमीरों में जो है रहना सहना होता है सबका। ऑफरिंग मोर पॉसिबिलिटीज़, जिसकी वजह से आपको बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ जो है वो मिल सकती हैं, पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं, अपॉर्चुनिटीज़ हो सकती हैं, कैसे बिजनेस के अंदर हो सकती हैं, या फिर आप कह सकते हो कि अगर आपको कोई कंपनी खोलनी है या फिर जो भी चीज़ें उसके अंदर आपको कई सारी पॉसिबिलिटीज़ और ऑफर्स जो है वो मिलते रहते हैं। And option in living life, कि मतलब कि आपको किस तरीके से रहना है, आप अपनी लाइफ को खुद ही डिफाइन कर सकते हो। Socio economic status, socio economic status का मतलब क्या है कि जो वेल्थी लोग होते हैं ना, वो डायरेक्टली कनेक्टेड होते हैं, लिंक्ड होते हैं सोशल स्टेटस से। जिसके पास जितना ज़्यादा पैसा उतना ज़्यादा उसका social status, and can influence one social standing, और वो किसी की भी सोशल स्टैंडिंग जो है उसको इन्फ्लुएंस कर सकता है। And access to privilege and resources, और उसके पास एक्सेस होता है कई सारी रिसोर्सेज का और कई सारी प्रिविलेजेस का, ठीक है जी। चलिए फिर उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, तो आगे आता है हमारा लेवल्स ऑफ लिविंग, और लेवल्स ऑफ लिविंग हमारा सेकंड लास्ट टॉपिक था, राइट। तो चलिए फिर देखते हैं लेवल्स ऑफ लिविंग क्या होती है। लेवल्स ऑफ लिविंग का मतलब क्या है कि different refers to different dimension और aspects of our life that contribute to our overall wellbeing and quality of life. मतलब कि ऐसी कौन कौन सी चार चीज़ें, मतलब कि लेवल ऑफ लिविंग ना टोटल चार ही हैं। मतलब एक तरीके से मैं आपको कहूँ तो आपकी जो हमारे सिलेबस है उसके अंदर चार ही हैं, तो यहाँ पे मैं चार ही की बात करूँगा, वैसे आठ, आठ तक हैं, ठीक है। तो आठ तक तो मैंने पढ़ी है, तो इस वजह से मैं आपको आठ बता सकता हूँ, उससे ज़्यादा भी हो सकती है। चलिए तो सबसे पहले लेवल्स ऑफ लिविंग का मतलब क्या होता है कि क्या-क्या डायमेंशंस ऐसी हो सकती हैं जिसके अंदर हम अपनी कंट्रीब्यूशन जो है वो कर सकते हैं, और हमारी जो वेलबींग है, जो हमारी ध्यान रखने का तरीका है अपने आप का या फिर नेचर का, उसे हम इंप्रूव कर सकते हैं, क्वालिटी की लाइफ को इंप्रूव कर सकते हैं। यहाँ पे चार पॉइंट्स है। सबसे पहला है at the level of myself, कि आप सबसे पहले जो अपनी पर्सनल वैल्यूज़ हैं उनके ऊपर फोकस करो, सेल्फ डेवलपमेंट करो, जो कि बहुत ज़्यादा एसेंशियल है। अगर आपने अपने ऊपर फोकस किया, अपने आप को बहुत ज़्यादा बेटर इंसान बना लिया, चाहे वो वैल्यूज़ में हो, चाहे वो ट्रूथफुलनेस में हो, चाहे वो किसी भी चीज़ में हो, नेचर में हो, तो फिर आप बहुत ज़्यादा अपने आप को एक लेवल अप हो जाओगे लिविंग में, ठीक है। सेल्फ, इसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं, इसके अंदर भी मैंने चार पॉइंट्स लिखे हैं क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए। तो सबसे पहले है सेल्फ अवेयरनेस एंड ऑथेंटिसिटी, मतलब कि it involves understanding yourself, beliefs, values, strength, weaknesses and personal identity. इसके अंदर आपको बताना चाहिए आपकी क्या क्या अंडरस्टैंडिंग्स हैं, बिलीव्स क्या क्या हैं, आपकी वैल्यूज़ क्या क्या हैं, स्ट्रेंथ क्या क्या है, वीकनेस क्या क्या है, पर्सनल आइडेंटिटी क्या है। अगर आपको एक टेस्ट के बारे में नहीं पता तो मैं आपको एक टेस्ट के बारे में बताता हूँ, स्वॉट एनालिसिस, ठीक है, एस डब्ल्यू ओ टी, ठीक है। ये इस एनालिसिस को आप ज़रूर कीजिएगा, आप इसके बारे में गूगल पे सर्च कर सकते हैं, एंड इससे आपको सेल्फ अवेयरनेस एंड ऑथेंटिसिटी जो है ना वो बहुत अच्छे तरीके से मिल पाएगी। और ये भी मुझे पता चला था पीडीपी क्लासेस की वजह से, ठीक है। मतलब कि जब मैं कॉलेज में था तो उस टाइम पे मेरे कॉलेज वालों ने पीडीपी सेशंस करवाए थे एंड उससे मुझे ये चीज़ पता चली थी। And you should do SWOT analysis, मुश्किल से पाँच से दस मिनट लगेंगे, एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। एग्जाम टाइम है, बाद में कर लीजिएगा। इंक्लूड वैल्यूज़, इसके अंदर क्या क्या वैल्यूज़ होती हैं, self reflection, self honesty, authenticity, self acceptance, ये इसके अंदर वैल्यूज़ होनी चाहिए। फिर उसके बाद हमारा आता है growth and learning, B point है हमारा ग्रोथ एंड लर्निंग, मतलब आप नॉलेज और स्किल्स जो है वो गेन करोगे तो फिर आप अपने आप को लेवल लेवल अप करोगे अपने आप में।
Well being and self care, take care of your physical, mental and emotional. मतलब कि आप इमोशनली अपना आप अपना ध्यान रखो, फिजिकली ध्यान रखो, मेंटली ध्यान रखो। इसके अंदर वैल्यूज़ क्या क्या हो सकती हैं, तो वैल्यूज़ की बात करें तो यहाँ पे है self care, balance, self composition and self respect. तो ये है आपकी uh, कुछ वैल्यूज़। फिर उसके बाद हमारा डी पॉइंट आता है जो कि है पर्पस एंड मीनिंग। क्या क्या पर्पस है, क्या क्या मीनिंग है। सबसे पहला है फाइंडिंग पर्पस। आप सबसे पहले अपना पर्पस फाइंड करो कि आप क्या बनना चाहते हो, क्या करना चाहते हो, ठीक है। And meaning in your life, और आप अपनी लाइफ में मीनिंग ढूंढो। ये नहीं है कि सुबह दस बजे उठ रहे हैं और कुछ काम वाम नहीं किया, रात को सो गए, तो ये कुछ मीनिंग आप लाइफ में ऐड नहीं कर रहे हो, कुछ ऐड नहीं कर रहे हो, वर्थ ऐड नहीं कर रहे हो, है ना। तो कुल मिलाकर के आप अपनी लाइफ में कुछ वर्थ ऐड करो, जब भी आप अपने आप के अंदर एक लेवल जो है लिविंग का वो एक्सीड कर पाओगे। Values such as passion, meaning, contribution and fulfilment, ये उसकी कुछ वैल्यूज़ हैं। फिर उसके बाद हमारी सेकंड वैल्यू आती है जो कि है सेकंड लेवल आता है जिसका नाम है at the level of family. Family के अंदर क्या है, it plays important role in shaping relationships. ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारी रिलेशनशिप को शेप करने में कि हम पापा के साथ किस तरीके से बिहेव करते हैं, मम्मा के साथ किस तरीके से बिहेव करते हैं, हम भाई के साथ किस तरीके से बिहेव करते हैं, हम बहनों के साथ किस तरीके से बिहेव करते हैं, डायनामिक्स के किस तरीके से आप अपनी चीज़ों को जो है वो लेके चलते हो। And overall wellbeing, overall wellbeing का मतलब क्या है कि हारमोनी, आपको हारमोनी का यहाँ पे भी ध्यान रखना है। दोस्तों अगर आप जितना ज़्यादा हारमोनी का, हारमोनी वर्ड का इस्तेमाल करोगे ना उतना ज़्यादा ही बेटर होगा। तो हारमोनी वर्ड को थोड़ा सा इंक्लूड करके चलना हर एक चीज़ के अंदर, ठीक है, क्योंकि हारमोनी वर्ड बहुत बड़ा एक कीवर्ड है UHV के अंदर पास करवाने के लिए। चलिए इसके अंदर हम चार पॉइंट्स क्या क्या हैं वो देख लेते हैं। Love and care, respect and communication, responsibility and accountability, support and unity. दोस्तों ये सारी चीज़ें भी आपको एक्सप्लेन करनी है एंड I hope ये चीज़ें तो आप एक्सप्लेन अच्छे से कर ही लेंगे। फिर उसके बाद आती है आपकी थर्ड पॉइंट जो कि है at the level of society. Society की तरफ भी हमारे कंट्रीब्यूशन बनता है और सोसाइटी होती क्या है सबसे पहले ये देख लेते हैं। लार्ज ग्रुप ऑफ पीपल जहाँ पे हम रहते हैं और अपने कस्टम्स को और लॉज को जो है वो शेयर करते हैं, तो उसे हम सोसाइटी कहते हैं। It can be examined from different perspectives, और ये जो सोसाइटी हम इसको डिफरेंट डिफरेंट पर्सपेक्टिव से जो है वो एग्जामिन करते हैं, जज करते हैं, है ना, ये वाली चीज़ें हैं। ह्यूमन डिग्निटी, इसके अंदर चार पॉइंट कौन से हैं, चार में से पहला है humanity digni human dignity and equality. Values क्या क्या होती हैं, respect for human rights, justice, fairness, मतलब कि जो ह्यूमन की डिग्निटी होती है, अपनी जो सेल्फ रिस्पेक्ट होती है और जो इक्वालिटी होती है वो बना करके रखनी चाहिए सोसाइटी में। ये नहीं आप दूसरे का हक छीन रहे हो, ह्यूमन राइट्स छीन रहे हो, ह्यूमन राइट्स वॉयलेट कर रहे हो, जस्टिस इनजस्टिस कर रहे हो, ठीक है, और आपको फेयर रहना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हैं। फिर उसके बाद हमारा बी पॉइंट आता है सोशल हार्मनी एंड कॉपरेशन। जो सोशली जो है आपको प्यार से संबंध रखने चाहिए सब लोगों से, अड़ोसी पड़ोसियों से। ये नहीं है कि लड़ रहे हो, है ना। हो सकता है कि आगे आने वाले टाइम में कुछ बुरा हो रहा है और वही पड़ोसी जो है आपका साथ दे, तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Value such as tolerance, empathy, cooperation. इसके अंदर वैल्यूज़ कौन कौन सी होती है, टॉलरेट करना, टॉलरेंस, एम्पैथी, कॉपरेशन और भी कई सारी चीज़ें हो सकती हैं।
सी पॉइंट आता है हमारा फ्रीडम एंड इंडिविजुअल राइट्स। जो फ्रीडम है बोलने का या फिर जो भी करने का वो आप दो, आ, ये नहीं है कि आप दूसरे बंदे को रोक रहे हो। चौथा पॉइंट है हमारा सोशल प्रोग्रेस एंड सस्टेनेबिलिटी। जो आपकी सोशल प्रोग्रेस आप उसे साथ दो और सस्टेनेबिलिटी तरफ तरफ जाओ। जैसे कि हमने अभी रोड का एग्जांपल लिया था, ये नहीं है कि सस्ती सी रोड डलवा दी दो तीन दिनों में या एक हफ्ते में, दो हफ्ते में टूट गई या दो महीने में टूट गई, ऐसा नहीं होना चाहिए। ऐसे आप एक बार पैसा डालो, लेकिन ऐसा डालो कि बहुत लंबे समय तक चले। तो ये है हमारी चौथा पॉइंट। फिर उसके बाद हम आते हैं अपने नेक्स्ट लेवल के, जिसका नाम है at the level of nature और एग्जिस्टेंस। जो नेचर होता है वो क्या होता है, जिसके अंदर हम एनिमल्स रहते हैं, प्लान प्लांट्स होते हैं, इवेंट्स होते हैं, प्रोसेसेस होते हैं, प्रोडक्ट्स होते हैं और ह्यूमंस होते हैं, सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन कोई भी मैन मेड चीज़ नहीं होती है, उसे हम नेचर कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल अब जैसे कि नेचर है, नेचर के अंदर पेड़ हैं, पौधे हैं, उनकी तरफ जो है हमारा एक कर्तव्य बनता है। ये नहीं है कि हम डिफॉरेस्ट्रेशन करे जा रहे हैं, पेड़ काटे जा रहे हैं, है ना। तो हमारा नेचर की तरफ जो है वो एक जो है एक कॉन्ट्रीब्यूशन बनता है, एक अवेयरनेस बनती है, और यहीं पे उस human values की बात करी जा रही है। तो इसके अंदर हमारा सबसे पहला पॉइंट आता है स्टेवर्डशिप एंड कंजर्वेशन। स्टेवर्डशिप का मतलब क्या होता है? टेकिंग केयर। टेकिंग केयर किसकी? नेचर की, ठीक है। वैल्यूज़ की बात करें तो इसके अंदर आते हैं हमारी sustainability, conservation, prevention and ecological responsibility. इसके अलावा और हम किस किस की बात करते हैं यहाँ पे, preserving natural resources and ecosystem. जो हमारे नेचुरल रिसोर्सेज हैं उनकी तरफ भी हमारा एक कर्तव्य बनता है। ये नहीं है कि कोयला हम निकाले जा रहे हैं निकाले जा रहे हैं, या फिर जो हम फ्यूजल फ्यूल्स हैं उनको यूज़ किए जा रहे हैं बिना कुछ सोचे समझे, है ना। तो हमारा प्रिजर्विंग जो है वो होना चाहिए इस चीज़ का, और साथ ही साथ इकोसिस्टम का। इसी वजह से जो ग्लोबल वार्मिंग है वो ज़्यादा बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। हार्मनी एंड रिस्पेक्ट, जो हमें हार्मनी है अपने नेचर के प्रति और रिस्पेक्ट है अपने नेचर के प्रति वो रखनी चाहिए। जैसे कि रिवरेंस हो गया, ऑ हो गया, यहाँ पे वैल्यूज़ की बात हो रही है तो interconnectedness and recognising intrinsic values. और ये जो सारी चीज़ होती है वो इंट्रिंसिक वैल्यू होती है। इंट्रिंसिक वैल्यू का मतलब क्या होता है? जो आपके अंदर से आए, ये नहीं है कि आपको सिखानी पड़ रही है, नहीं, आपके अंदर से ही आनी चाहिए वाली चीज़ है। फिर उसके बाद आता है हमारा नेक्स्ट पॉइंट जो कि है इकोलॉजिकल अवेयरनेस एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी, कि हमें इकोलॉजिकली जो है वो अवेयर होना चाहिए कि हमें किस तरीके से नेचर की तरफ जो है वो एक्ट करना है। ये नहीं है कि हम बिना फालतू की जो है वो प्लास्टिक हर जगह फैलाए जा रहे हैं। वैल्यूज़ की बात करें तो एनवायरमेंटल एजुकेशन, किस किस तरीके से हम एनवायरनमेंट को जो है वो प्रोटेक्ट कर सकते हैं, किस तरीके से और ज़्यादा एनहेंस कर सकते हैं, mindfulness, sustainable practice and etcetera. Biophilia in affinity to nature, मतलब कि बायोफीलिया का मतलब क्या है? Affinity to nature, affinity to nature, nature की तरफ लगाव एंड कनेक्शन। अब और ये कनेक्शन आप किस तरीके से बना सकते हो? अब कई सारे लोग जो होते हैं वो घर पे गार्डनिंग करते हैं जिससे वो नेचर से जुड़ सकें, राइट। गार्डनिंग uh, जो होती है वो बहुत अच्छी uh, एक तरीके से प्रैक्टिस कह सकते हो आप human values की तरफ। ह्यूमन एंड एनिमल कॉन्शियसनेस, ये है हमारा लास्ट टॉपिक, तो ह्यूमन एंड एनिमल कॉन्शियसनेस। तो हम अगर कॉन्शियसनेस की बात करें तो कॉन्शियसनेस क्या होती है? The state of being able to see, कि हम जो स्टेट होती है जिसके अंदर एक जो लिविंग बीइंग है वो देख सकता है, सुन सकता है, फील कर सकता है, इमोशनल चीज़ें जो है वो शोकेस कर सकता है, उसे हम कॉन्शियसनेस कह सकते हैं। या फिर एक इसकी दूसरी डेफिनेशन भी है, the individual awareness of unique thoughts, memories, feeling, sensations and environments. मतलब कि इंडिविजुअल जो है वो अवेयर हो unique थॉट्स का, कि उसके दिमाग में जो है unique unique थॉट्स आते हों, उसके पास मेमोरीज हों, फीलिंग्स हों, सेंसेशन होती हो और अलग अलग एनवायरनमेंट्स के अंदर वो सर्वाइव कर पा रहा है या फिर अलग अलग एनवायरनमेंट्स के अंदर वो रह पा रहा है, तो उसे हम कॉन्शियसनेस जो है वो कह सकते हैं। अब इसके अंदर हम बात करने वाले हैं ह्यूमन कॉन्शियसनेस और एनिमल कॉन्शियसनेस की। तो ह्यूमन कॉन्शियस कॉन्शियसनेस की सबसे पहले हम बात करते हैं। तो इसके अंदर मैंने फिर से जो है पाँच पॉइंट लिखे हैं और हर पॉइंट के साथ मैंने एक एग्जाम्पल भी लिखा है सो that आपको समझने में बहुत ज़्यादा आसानी हो जाए। तो ये है हमारे सबसे पहला point, self awareness. Self awareness का मतलब क्या है? Human have ability to aware themselves as distinct individuals with thoughts, emotions and experiences. Humans जो होते हैं उनके पास एबिलिटी होती है कि वो अपने आप को अवेयर कर सकें, कि वो दूसरे को अवेयर कर सकें या खुद को अवेयर कर सकें different different distinct distinct individual thoughts से, ठीक है। जैसे कि हमें पहले ही पता चल जाता है यार हमने ये वाली हरकत करी है, ये वाला जो है हमारे साथ ये वाली चीज़ हो सकती है या वो वाली चीज़ हो सकती है, और उसी हिसाब से हम जो है अपने मेजर्स जो है वो लेके चलते हैं, या फिर इमोशंस जो है वो हमारे डिपेंडेंट होते हैं, या फिर एक्सपीरियंस जो होते हैं उनके बिहाफ पे भी हम कुछ चीज़ें जो स्टेप्स हैं वो हम लेते हैं। एग्जाम्पल हो गया रिकॉग्नाइजिंग समवन और सेल्फ इन अ मिरर। हम किसी को पहचान रहे हैं तो हम किस बिहाफ पे पहचान रहे हैं, अपने थॉट्स के बिहाफ पे या फिर इमोशंस के बिहाफ पे कि यार इस बंदे ने तो मैंने कहीं देखा है यार, इस बंदे ने कहीं मारा था क्या मेरे को, है ना। तो इमोशंस हो गया, एक्सपीरियंसेस हो गया कि हाँ यार मैंने शायद इस बंदे के साथ कुछ बुरा किया था, तो ये एक्सपीरियंसेस हो गए, है ना। या फिर आप खुद को पहचान रहे हो, तो ये भी एक तरीके से सेल्फ अवेयरनेस हो गई। Higher order cognition, higher order cognition का मतलब क्या है? Have advance cognitive abilities like reasoning, problem solving, planning and abstract thinking. जो ह्यूमन होते हैं उनके अंदर रीजनिंग की एबिलिटी होती है, प्रॉब्लम सॉल्विंग की एबिलिटी होती है, प्लानिंग की एबिलिटी होती है, एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग, अलग अलग चीज़ों को सोचने की, अलग अलग तरीके से सोचने की जो है एबिलिटी होती है। इसी वजह से कुछ प्रॉब्लम के सॉल्यूशंस जो है वो आपको नहीं मिल पाते, लेकिन हो सकता है कि घर के किसी बड़े मेंबर को मिल जाते हो, है ना। एग्जाम्पल की बात करें, solving problem maths, solving complex maths problem. जैसे कि जब हम मैथ्स वन पढ़ी हमने, मैथ्स टू पढ़ी, मैथ्स थ्री पढ़ी, हो सकता है अब आप मैथ्स फोर, कुछ लोगों ने मैथ्स थ्री पढ़ी होगी, कुछ लोगों ने मैथ्स फोर पढ़ी होगी, है ना। तो उसके अंदर कॉम्प्लेक्स मैथ्स प्रॉब्लम्स थी, कैसे सॉल्व कर ली? इसलिए सॉल्व कर ली क्योंकि पा, आपके पास क्या थी, हायर ऑर्डर कॉग्निशन थी, राइट। लैंग्वेज एंड कम्युनिकेशन, ये है हमारा थर्ड पॉइंट। जो ह्यूमंस होते हैं उनके पास लैंग्वेज और कम्युनिकेशन करने का एक तरीका होता है, वो अपने आइडियाज़ को जो है कन्वे कर सकते हैं, दूसरे के आइडियाज़ को सुन सकते हैं और एंगेज कर सकते हैं कन्वर्सेशन के अंदर। ये था हमारा एग्जाम्पल। चौथा है हमारा इंट्रोस्पेक्शन एंड रिफ्लेक्शन। इंट्रोस्पेक्शन का मतलब क्या होता है कि अगर बाई चांस आपके दिमाग में कोई थॉट आया तो आप उसके ऊपर एक तरीके से सोच रहे हो कि हाँ यार ये सही है कि नहीं है। आप दोबारा मान के चलो आपको एक डिवाइस लेना है, आपको एक फ़ोन लेना है और आपने पसंद कर लिया फ़ोन ए कि मुझे ये वाला फ़ोन लेना है, फ़ोन का नाम है ए, ठीक है।
अब क्या हुआ कि आपने उसकी वीडियोस देखी, आप इंट्रोस्पेक्टेड कर रहे हो, क्यों कर रहे हो? अगर आप कंफर्म हो कि आपको लेना है तो फिर आप वीडियोस क्यों देख रहे हो भाई? आप दस जनों से क्यों पूछ रहे हो भाई? आप पूछ रहे हो ना, तो इसका मतलब क्या है कि आप अपनी डिसीजन को क्या कर रहे हो, इंट्रोस्पेक्ट्रेट कर रहे हो कि क्या जो मैं डिसीजन ले रहा हूँ वो सही है या नहीं है। अगर बाई चांस आप करियर जो है अपना चेंज करना चाहते हो, आप बीटेक में आए थे तो हो सकता है कि आपने दो तीन लोगों से सलाह ली हो कि भैया मेरे को सी एस लेनी चाहिए, मेरे को सिविल लेनी चाहिए, मेरे को इंजीनियरिंग लेनी चाहिए, मेरे को लेनी क्या चाहिए, मेरे को ये बता दो, है ना। फिर उसके बाद आपने अपनी स्ट्रीम को सेलेक्ट किया होगा, तो मतलब कि आपने एक डिसीजन बनाया हुआ था, लेकिन फिर भी आप अपने आप को इंट्रोस्पेक्ट्रेट कर रहे हो कि मैंने जो डिसीजन लिया है वो सही लिया है या नहीं लिया है। तो ये भी एक ह्यूमन की जो है एबिलिटी होती है, और इसी वजह से जो ह्यूमन होता है वो अपने जो थॉट्स होते हैं उनको रिफ्लेक्ट करता है, फीलिंग्स को रिफ्लेक्ट करता है, एक्सपीरियंसेस को जो है रिफ्लेक्ट कर पाता है, एंगेज करता है इंट्रोस्पेक्टिव प्रोसेसेस के अंदर, ठीक है। एग्जाम्पल की बात करते हैं, introspecting beliefs, reflecting on past experiences and considering future goals. For example career की बात ले लीजिए, अगर आपने किसी सिविल वाले भैया से पूछ लिया कि भैया सिविल के अंदर जो है वो वैल्यू है या नहीं है, और सिविल वाले भैया तो सिंपल सी बात है वो खुद कोडिंग करके जो है सी एस आई टी के अंदर घुसे थे, तो वो तो ये बोलेंगे भाई सी सिविल मत कर, तू सी एस कर ले, सिविल के अंदर तो बिल्कुल भी स्कोप नहीं है। तो उन्होंने क्या किया, अपने जो पास्ट एक्सपीरियंसेस थे उनके ऊपर क्या किया, फ्यूचर गोल बनाया, राइट। तो ये होती है इंट्रोस्पेक्शन। फिर उसके बाद आती है हमारी एनिमल कॉन्शियसनेस। एनिमल कॉन्शियसनेस के, के अंदर क्या होता है, इसके अंदर भी हमने चार पॉइंट ही लिखे हैं। सबसे पहला है सेंसरी परसेप्शन। उनके अंदर जो सेंसेस होते हैं वो बहुत ज़्यादा एक्टिव होते हैं, ठीक है। जैसे कि डॉग्स होते हैं वो बहुत कम डेसिबल तक की आवाज़ सुन सकते हैं, ठीक है। इंसान इतने डेसिबल तक नहीं सुन सकता, इतने लो डेसिबल तक नहीं सुन सकता, वो बहुत लो डेसिबल तक आवाज़ सुन सकते हैं। उनके सेंसेस बहुत ज़्यादा शार्प होते हैं, इसी वजह से जो डॉग्स होते हैं उनको मिलिट्री के अंदर यूज़ किया जाता है, जिससे वो डिटेक्ट कर सकें स्मेल्स को। साथ ही साथ हम अगर बात करेंगे बर्ड्स की, तो बर्ड्स के अंदर हम बात करने वाले हैं स्पेशली ईगल की। जो ईगल होती है, चील जो होती है, वो कितने किलोमीटर्स तक जो है वो देख सकती है, आपको पता है? अगर आपको पता है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। बाकी मैं आपको आंसर भी बता देता हूँ। तो जो ईगल होती है वो तीन किलोमीटर तक जो है वो देख सकते हैं, उसका विजन तीन किलोमीटर तक हो सकता है। तो ये सेंसरी परसेप्शन जो है वो उनका ज़्यादा फास्ट, बहुत ज़्यादा एक्यूरेट या फिर मैं कहूँ बहुत ज़्यादा एडवांस्ड होता है। और प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ये भी बताइएगा कि ह्यूमन का कितना विजन होता है, ठीक है, ह्यूमन कितने किलोमीटर्स तक देख सकता है, ये भी बताइएगा। चलिए सेकंड पॉइंट की बात करते हैं, इमोशनल एक्सपीरियंसेस। जो ह्यूमंस होते हैं, सॉरी जो एनिमल्स होते हैं, वो एक्सपीरियंस जो है वो कर सकते हैं जॉय को, फियर को, सैडनेस को, अफेक्शन को, इन सारी चीज़ों को एनिमल्स भी एक्सपीरियंस कर सकते हैं। अब एनिमल्स के अंदर हम ये वाली चीज़ें क्यों लिख रहे हैं, हम ये वाली चीज़ ह्यूमंस के अंदर भी लिख सकते थे। एक्चुअली ह्यूमंस के अंदर ये वाली चीज़ कॉमन है, इमोशनल एक्सपीरियंसेस जो हैं वो सबके अंदर कॉमन है, लेकिन ये जो इमोशनल एक्सपीरियंस है ये एनिमल्स के अंदर कॉमन नहीं है। अब वहीं आप ये जो अफेक्शन है, ये जॉय है, वो आप सांप को दिखा के दिखाओ, आप क्रोकोडाइल को दिखा के दिखाओ, है ना, रेप्टा-, रेप्टाइल है लेकिन फिर भी आप दिखाओ, नहीं मतलब आप नहीं, छिपकली को दिखाओ, है ना, तो आपको जॉय, फियर, सैडनेस, अफेक्शन सब पता चल जाएगा। तो यहाँ पे हम एग्जाम्पल की बात लें तो dog wagging its tail when it's happy, जो डॉग होता है वो अपनी पूंछ को हिलाता है जब वो खुश होता है। तो यहाँ पे एक एनिमल कॉन्शियसनेस की हमें बात पता चली। मेमोरी एंड लर्निंग, जो मेमोरी होती है वो बहुत ज़्यादा एडवांस होती है, या फिर उन्हें भी याद रहती हैं सारी चीज़ें, एनिमल्स को भी याद रहती हैं कि हाँ इस बंदे ने हमारे साथ ये किया था। तो चलिए यहाँ पे एक एग्जाम्पल लेते हैं कि आप एक सर्कस में गए, सर्कस में जाने के बाद जो है कई सारे जो एनिमल्स हैं वो अलग अलग टाइप की ट्रिक्स दिखा रहे हैं। वो जो ट्रिक्स हैं वो किस तरीके किस तरीके से दिखा पा रहे हैं, वो कभी जो सर्कस है उसके अंदर साइकिल पे हाथी जो है साइकिल चला रहा है, या फिर जो जो हमारा शेर है वो जो है वो रिंग्स में से पास हो रहा है, है ना। तो ये कैसे दिखा पा रहे हैं, कैसे कर पा रहे हैं, क्योंकि उनकी जो मेमोरी है, जो लर्निंग है, उनके अंदर वो सारी चीज़ें क्या है, डाली गई हैं, फॉर्म करी गई हैं, पास्ट एक्सपीरियंसेस से वो सारी चीज़ें कर पा रहे हैं, ठीक है। एग्जाम्पल में भी वही लिखा है, dolphin learning and performing tricks, okay. चौथा हमारा आता है प्रॉब्लम सॉल्विंग एंड एडेप्टेशन। जो एनिमल्स होते हैं उनके अंदर भी प्रॉब्लम सॉल्विंग वाली सिचुएशंस होती हैं, एडेप्टेशन भी होता है। कैसे होता है देखते हैं। Can exhibit problem solving skills to adapt their behaviour to changing situation. जैसे जैसे सिचुएशन चेंज हो रही है उस हिसाब से जो है वो अपने बिहेवियर को भी चेंज कर लेते हैं। एग्जाम्पल की बात करें तो भैया आपने कौवे वाली स्टोरी तो जरूर पढ़ी होगी, जिसके अंदर कौवे को प्यास लग रही थी और उसने एक मटके के अंदर पानी डाल डाल के पानी का लेवल ऊपर कर लिया था और फिर पानी पिया था। तो ये एक प्रॉब्लम सॉल्विंग सिचुएशन हुई एंड ये रियल लाइफ में भी होता है, तो इसी वजह से ये मत कहना। और बाकी मंकीज़ का भी एक एग्जांपल ले सकते हो कि मंकीज़ को पाथ याद रहता है कि यार यहाँ पे खाना रखा था, यहाँ पे ये सब्जी मंडी लगी हुई है, यहाँ तक हमें कैसे पहुँचना है, ये वाली चीज़ भी बंदरों को याद रहती है। एक तरीके से memory learning and problem solving दोनों का ही एक तरीके से कॉम्बिनेशन आप कह सकते हो। तो दोस्तों ये था हमारा UHV का यूनिट नंबर वन का Full Explanation, और इसी के साथ मेरी कुछ आपके लिए सजेशंस हैं कि सबसे पहले आप दो नंबर वाले क्वेश्चन जो है वो ज़रूर कर लेना, वहाँ से आपके बीस नंबर जो है वो पक्के हो जाएंगे। साथ ही साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जरूर कर लेना, क्योंकि ज़्यादातर रिपीट होने के चांसेस उन्हीं के होते हैं। हार्मनी वर्ड का जो है स्पेशली ज़्यादातर यूज़ कर सकते हो आप, अगर आप कर, मतलब फिट बैठ रहा है तो फिर आप उनका यूज़ ज़रूर कीजिएगा। और दोस्तों प्लीज़ हमारे चैनल unique appsites को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को, और हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय Bharat। Thanks for watching Unique AppSites. जय श्री राम।